राजस्थान, खबर ही जीवन है।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त भंवर पुष्पेंद्र चौहान और आपके लिए लेकर आया हूं आज एक खास पेशकश, एक ऐसी पेशकश जिसको देखने के बाद आप दंग रह जाएंगे, दांतों तले अंगुलियां दबा लेंगे। क्यों? क्योंकि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या कुछ बच्चे आंख बंद करने के बाद ठीक वैसे देख सकते हैं जैसे आप और हम आंख खोलने के बाद देखते हैं। क्या कुछ बच्चे आंख बंद करने के बाद किताब को ठीक वैसे पढ़ सकते हैं जैसे आप और हम आंख खोलकर पढ़ते हैं? आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन कुछ ऐसे अद्भुत बच्चे हैं जो आंख बंद करने के बाद ठीक वैसे बता सकते हैं जैसे हम आंख खोलकर बताते हैं कि हमने किस कलर की शर्ट पहनी है, सामने वाले व्यक्ति ने किस कलर का चश्मा लगाया है, उसकी घड़ी में कितना बजा है, उसके मोबाइल में क्या मैसेज टाइप है। ये वाकई अद्भुत है। हालांकि आप यकीन नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैं कुछ ऐसे बच्चों को आज आपसे मिलवाऊंगा जो इस तरह के अद्भुत कारनामे करते हैं। अब ये जादू है, चमत्कार है या प्रतिभा है? हालांकि प्रतिभाएं ईश्वर की देन होती हैं और कुछ प्रतिभाएं अपने आप विकसित की जाती हैं। खैर, ये ईश्वर की देन है, प्रतिभाओं का विकास है या कुछ और, जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे ये खास रिपोर्ट। जी हाँ, वाकई बहुत अद्भुत है। आपने फिल्मों और कहानियों में आंखों से अंधेरे में देखने या फिर रोबोट से किताबें एक बार में ही स्कैन करने की कहानियां तो देखी और सुनी होंगी, लेकिन क्या कोई इंसान ऐसा कर सकता है जैसा ये रोबोट कर रहा है? वाकई नहीं। जी हाँ, वाकई में कुछ प्रतिभाएं अद्भुत होती हैं, लेकिन हमारे पास जो प्रतिभाएं आज हमारे स्टूडियो में पहुंची हैं उनको देखकर खुद कंप्यूटर भी दांतों तले अंगुली दबा लेगा और आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। तो चलिए आपकी मुलाकात कराएंगे हमारे स्टूडियो में मौजूद उन सभी शख्सियतों से। मैं कहूंगा कि बहुत ही मासूम शख्सियतें हैं क्योंकि सबकी उम्र पंद्रह साल से कम है। सबसे पहले हम मुलाकात कराते हैं आर्यनिका से। आर्यनिका जो कि सेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं। आर्यनिका, आपका बहुत बहुत स्वागत है ईटीवी राजस्थान में। और दूसरे जो शख्सियत है हमारे साथ उनका नाम है मेघा। मेघा, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और ये सौम्य, बिल्कुल शक्ल से भी बिल्कुल सौम्य नजर आते हैं। सौम्य, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। और हर्ष, आपका भी ईटीवी में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार सभी।
चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें कि एक बार रिपीट मैं यहां करना चाहूंगा कि ये बच्चे वो बच्चे हैं जो आंख बंद करने के बाद भी ये तय कर लेते हैं कि सामने जो शख्स खड़ा है उसकी शर्ट का रंग कैसा है, उसने किस तरह का चश्मा पहना है, बेल्ट कैसा पहना है, उसके हाथ की घड़ी में कितने बजे हैं, उसके मोबाइल में क्या मैसेज है।
और इतना ही नहीं, वो आंख बंद करने के बाद भी किताबें ठीक वैसे ही पढ़ते हैं जैसे आप आंख खुलने के बाद पढ़ते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चलेंगे आर्यनिका के पास। आर्यनिका, बहुत कम उम्र है आपकी, लेकिन इतनी कम उम्र में इतना बड़ा काम, आंख बंद करके सब कुछ बता देना, क्या खास करने जा रही है हमारे दर्शकों के लिए?
आप मुझे कुछ भी बुक वगैरह दे दो तो मैं आपको सब कुछ टच करके बता दूँगी उसमें क्या लिखा हुआ है, कौन सा कलर है। आप मेरे सामने फ़ोन रख दो, कोई पेज रख दो, उस पर क्या ड्राइंग बनी हुई है, क्या लिखा हुआ है, वो मैं सब कुछ बता सकती हूँ। आप मेरे पैर के नीचे कोई बुक वगैरह रख दो और मतलब आप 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 फ़ोन वगैरह फ़ोन वगैरह रख दो, आप मुझसे पूछो कि उसमें क्या टाइम हो रहा है, क्या लिखा हुआ है, that I can also tell, सब कुछ बता सकती हूँ।
कैसे देख पाते हो? दिखाई देता है आपको आंख बंद करने के बाद?
नहीं, वो हाथ टच करके तो फील होता है एंड जो सामने रखा होता है वो दिखता है।
तो क्या ब्रेन लिपि ही से करते हो आप ये?
नो, वो फीलिंग आती है टच करने से और वैसे दिखता है बिना टच करे।
ओके और बिना टच के ये कुछ कर सकते हो आप?
हाँ, बिना टच करे आप मेरे सामने पेपर रख दो तो मैं ऐसे बिना टच करे बता सकती हूँ आपको।
चलिए आर्यनिका हमें बताएंगी कि वो आंखों को बंद करने के बाद किस तरह से पेपर पढ़ लेती हैं, मोबाइल के मैसेज बता देती हैं, इतना ही नहीं वो कुछ कलर को भी पहचान लेती हैं। आगे बढ़ेंगे मेघा के पास। मेघा, आप इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं?
मैं इलेवेंथ क्लास की स्टूडेंट।
इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं। चलिए आपसे जानेंगे क्या खास करने वाली है हमारे दर्शकों के लिए आज आप।
आज मैं आप सबके सामने, आप मुझे कुछ भी दे दीजिए, मेरे सामने कुछ भी रख दीजिए, मैं आपको बता सकती हूँ कि मेरे सामने क्या है। मेरे सामने कोई भी खड़ा होगा मैं बता सकती हूँ उसने कौन से कपड़े पहने हैं, उसके हाथों में क्या है, कितने लोग खड़े हैं मेरे सामने। मैं आपके सामने आपको, अ, मोबाइल में मैसेज रीडिंग कर सकती हूँ, मोबाइल का टाइम बता सकती हूँ, घड़ी का टाइम बता सकती हूँ और, अ, मैं न्यूज़पेपर पढ़ सकती हूँ पैर से। आप मुझे कुछ भी रख दीजिए, मेरे पैरों में जो थंब है पैर का, अ, उससे मैं रीड कर, उसको टच करके बता सकती हूँ। अ, बेसिकली मैं स्मेल करके इमेजिन करती हूँ कि मेरे सामने क्या चीज़ है, क्या लिखा गया है, मैं कलर्स को इमेजिन कर पा सकती हूँ।
तो इतनी सारी स्मेल्स को कैसे आप अपने दिमाग में फीड करके रखते होंगे?
एक्चुअली अब हैबिट हो गई है ये सब करती है तो, अ, मेरे को, मुझे पता चल जाता है कि किस चीज़ की पर्टिकुलर क्या स्मेल होती है, कौन से वर्ड में मुझे क्या फील होता है, एंड हर फीलिंग मैं जल्दी से इमेजिन कर लेती हूँ।
कब से कर रहे हैं आप ये?
मुझे थ्री मंथ्स हो गए हैं।
ओके, चलिए तीन महीने हुए हैं और तीन महीने में इतना बड़ा कारनामा शायद हमारी बस की बात नहीं है, लेकिन इतनी सी इलेवेंथ क्लास में पढ़ने वाली ये बच्ची आंख बंद करके बता देती है कि उसके सामने कौन खड़ा है, उसने किस कलर के कपड़े पहने हैं और सिर्फ स्मेल्स के जरिए ये चीज पहचानती हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे हम और हमारे साथ अब हैं सौम्य। शक्ल से भी बिल्कुल सौम्य नजर आते हैं। सौम्य, क्या उम्र है आपकी?
मैं आठ।
आठ साल के हो। कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
फोर्थ।
क्या कर सकते हो आज हमारे दर्शकों के लिए आप?
मैं कलर पहचान सकता हूँ और रीडिंग कर सकता हूँ हाथों से।
कैसे? आंख बंद करके?
हाँ।
Challenge?
Challenge.
Full Confidence?
full.
चलिए सौम्य भी आंख बंद करके सारी चीजें पहचानेंगे, बताएंगे क्या कलर है सामने, और रंगों से शायद सौम्य को बहुत प्यार है इसलिए रंगों को बहुत जल्दी सौम्य पहचानते हैं। चलिए हम भी देखेंगे सौम्य के रंग, लेकिन उससे पहले हम आपकी मुलाकात कराते हैं हर्ष से। हर्ष, आप बताइए कौन सी क्लास के स्टूडेंट हैं आप?
मैं एट्थ क्लास का स्टूडेंट हूँ।
कितनी एज है आपकी?
मेरी ट्वेल्व।
अच्छा, कब से आप ये सब कर रहे हैं?
मेरे को लगभग डेढ़ महीना हो चुका है।
अच्छा, डेढ़ महीने में क्या सीखा आपने?
डेढ़ महीने में मैंने सीखा कलर पहचानना, रीडिंग करना, पैरों से रीडिंग करना, सामने कौन खड़ा है, मोबाइल में क्या टाइम हुआ है, मैसेजेस रीड करना, कौन है, और मैंने सब कुछ, जैसे आप कितने भी आदमी खड़े कर दीजिए मैं सब कुछ पहचान लूँगा। अ, हर कलर की एक स्मेल, यस स्मेल होती है, उस स्मेल को पहचानना, उसमें जो रीड, रीड आउट करना उस चीज़ को सब।
क्या स्मेल होती है कलर की?
और जैसे आप पेज दे दीजिए, मैं उस पर ड्राइंग करूँगा, उसके बाद मैं उसमें कलर भरूंगा। अगर कलर मैं उसमें कलर बाहर नहीं निकालता हूँ, मैं उसके अंदर ही कलर करता हूँ। ये मेरा चैलेंज है आपसे कि कलर बाहर नहीं निकलेगा।
ओके, ये सब कैसे कर पाते हैं? डेढ़ महीना हुआ है आपको ये सब करते हुए, जादू है क्या?
नहीं नहीं, जादू नहीं है ये। जो मेरी है, अब इतने दिन हो गए जाते जाते, सिक्स डेज से ज़्यादा हो गए हैं मुझे जाते जाते, तो एक प्रैक्टिस है, हैबिट हो चुकी है।
क्या प्रैक्टिस है ये?
अब घर पे भी डैडी और जो मॉम है वो प्रैक्टिस कराते रहते हैं। इस प्रैक्टिस की वजह से मेरी जो, अ, काबिलियत है वो सामने आई है सब लोगों के।
चलिए, इनकी काबिलियत सामने आई है और अब ये काबिलियत आपके सामने भी आने वाली है। उसी काबिलियत का नजारा हम आपको दिखाएंगे, उसके कुछ मंजर आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले हम इन चारों लोगों की आंखें बंद करेंगे। हमें यकीन नहीं है, इसलिए हमने खुद अपनी पट्टियां मंगवाई हैं और इतना ही नहीं, पट्टियों के नीचे हम कॉटन भी लगाएंगे और आंखें बंद करके आपको बताएंगे कि बच्चे क्या कर सकते हैं। खैर, आप अपनी आंखें बंद मत करिएगा और फिलहाल एक वक्त है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद मिलते हैं और दिखाते हैं कि आंखें बंद करने के बाद ये बच्चे क्या कर पाते हैं। तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है और अब तैयार हो जाइए अपनी खुली आंखों से वो नजारा देखने के लिए जो नजारा यहां बच्चों की बंद आंखें देखेंगी। जी हां, हम बच्चों की आंखों पर अब पट्टी बांधने वाले हैं और इतना ही नहीं बल्कि पट्टी के नीचे कॉटन भी लगाएंगे और ये इंश्योर करेंगे कि ये बच्चे कुछ देख ना पाएं। तो चलिए अब हम इस डेमो को, टैलेंट के इस डेमो को आगे बढ़ाते हैं और सीधे चलते हैं आर्यनिका के पास। आर्यनिका के लिए मैं कुछ इस पेपर पर लिख रहा हूं। आर्यनिका, आपके लिए मैं कुछ पेपर पर लिख रहा हूं और मैं चाहूंगा कि आप उसको पढ़ करके हमें बताएं कि मैं क्या लिख रहा हूं। शुरू होता है आपका डेमो। अब अंगुली रख के बता सकते हैं आप शब्द वो कहां कहां लिखे हुए हैं?
यहाँ पे लिखा है वन, यहाँ लिखा है ईटीवी राजस्थान, यहाँ पे एक डैश बना हुआ है, फिर लिखा है खबर ही जीवन है।
वाह, बहुत बढ़िया। और चलिए इस डेमो को हम अब आगे बढ़ाएंगे। हम चलेंगे मेघा के पास। मेघा, आपको सामने क्या नजर आ रहा है अभी?
अभी मेरे सामने कोई भी नहीं है।
अच्छा, कोई सामान रखा हो?
जी हाँ, मेरे सामने थ्री तीन ब्लैक कलर के सूटकेस रखे हैं और अ, सामने अ, एक टीवी है सोनी का और एक बॉटल रखी है ग्रीन कलर की, रिमोट है एसी का, ब्लैक कलर के दो बैटरीज हैं एंड uh, um, कुछ कलरफुल ऑरेंज पिंक सामान रखे हैं, रिमोट है
ओके, ठीक है, आप तो हमारे सारे स्टूडियो का वर्णन कर देंगे, अब बस इतना बहुत है। चलिए आगे चलेंगे हम, आ, सीधे रुख करेंगे अब सौम्य के पास। सौम्य, क्या करेंगे आप, क्या दिखाने वाले थे हमें?
हम मैं कलर पहचान सकता हूँ और मैं बता सकता हूँ क्या लिखा हुआ है।
ओके, चलिए कलर पहचानिएगा आप। मैं आपको एक बुक दूंगा, उसको देख करके आप कलर पहचानिएगा। आपके पास एक बुक आ रही है, मेरे साथी आप तक एक बुक पहुंचा रहे हैं। आपके हाथ में ये बुक है, आप इसका बीच में से कोई भी पेज खोलिए और मुझे बताइए कि उसमें क्या है। बीच से खोलिए, बीच से खोलिए, बस यहां से खोल दीजिए।
ये
हाँ, ये बताइए क्या है, कौन सा कलर है?
एक गिटार है,
वाह, कलर कौन सा है?
यहाँ पे स्काई ब्लू है, बीच में ग्रीन है और यहाँ पे रेड है,
ओके ओके ओके, और आगे की तरफ
यहाँ पे रेड है,
और बीच में
उसमें
मटमैले का रंग का है, मिट्टी के जैसे रंग का।
हाँ हाँ सर कंफर्म।
मैं सही बोल रहा हूं? कंफर्म? Very good. चलिए बताइए, आपके दूसरे हाथ में जो है उस तरफ बताइए, आपके लेफ्ट हैंड की तरफ ये कौन सा रंग है?
ये एक डाइस है ऑरेंज कलर की, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे सिक्स है,
हाँ, यही बताइए। ओके, हम्म, ओके,
यहाँ पे फाइव है।
कैसे अंदाजा लगा पा रहे हैं सौम्य?
ये आइडिया है मेरा।
आइडिया है, बहुत बढ़िया।
हम्म।
सौम्य का आइडिया, कितना मासूम बच्चा है, इतना छोटा बच्चा जो सिर्फ फोर्थ क्लास में पढ़ता है, बावजूद इसके ठीक वैसे देख पाता है आंखें बंद करके जैसे हम आंखें खोलकर देख रहे हैं। चलिए आगे चलेंगे हर्ष के पास हम। हर्ष, आप क्या करने वाले हैं?
मैं रीड कर सकता हूँ और जो आप ड्राइंग देंगे उसमें मैं कलर कर सकता हूँ और कलर आइडेंटिफाई आइडेंटिफिकेशन कर सकता हूँ।
चलिए बताइए, आपके सामने आ, क्या है अभी फिलहाल, कुछ नजर आ रहा है?
अभी फिलहाल कुछ भी नहीं है मेरे सामने।
आप, आपकी आंखों के सामने कोई एक चीज जो लहरा रही हो?
हाँ, मेरी आंखों के सामने एक पेन लहरा रहा है।
ओके, किस कलर का है?
किस वो है ब्रिंजल कलर का।
ओके, उस पे ढक्कन है या नहीं है?
हाँ, ढक्कन है उस पर, ब्लैक कलर का है।
किस कलर का है? वाह। चलिए प्रतिभा का आकलन करने के लिए एक और नुस्खा आजमाया जाए और हम सबसे पहले बात करेंगे, ये मेरा मोबाइल है क्योंकि इसमें चीटिंग नहीं हो सकती। मेरे मोबाइल की चीजें सिर्फ मैं जानता हूं, ये बच्चे नहीं जानते। तो चलिए मैं अपना मोबाइल इनको देता हूं और कोशिश करते हैं कि जो ऐप मैं खोलने के लिए बोलता हूं, क्या ये बच्चे इसको खोल पाते हैं, क्या उसको रीड कर पाते हैं। अगर ऐसा होता है तो वाकई ये प्रतिभा बहुत अद्भुत है। चलिए हम शुरुआत करेंगे हर्ष के साथ। हर्ष, ये मेरा मोबाइल मैं आपको दे रहा हूं, आप मुझे इसमें आ, कोई भी एक ऐप खोल के दिखाएं जो गेम से रिलेटेड है। आप एक काम करिए, टेम्पल एक गेम है इसमें, वो आप मुझे खोलकर दिखाइए और कैमरे के सामने भी उसको कीजिएगा ताकि जूम करके हम दिखा सकें कि आपने टेम्पल गेम ही खोला है।
हाँ।
क्या लिखा हुआ आया है, पहले इसको पढ़ेंगे आप?
यस।
क्या लिखा है?
डिज्नी मोबाइल।
हम्म ओके, क्या गेम खुल रहा है?
हाँ, गेम खुल रहा है।
खुल रहा है, दिखाएंगे मुझे? वेरी गुड, दीजिएगा मोबाइल। ये आप देख सकते हैं जिस गेम को मैंने खोलने के लिए कहा था वो गेम हर्ष ने खोल दिया है। यानी कि ये कहा जा सकता है मेरे मोबाइल के ऐप सिर्फ मैं जानता हूं किस जगह हैं, कहां लोडेड हैं। उसके बावजूद भी जब मैंने लॉक खोलकर मोबाइल का दिया तो उन्होंने इस गेम को खोल दिया है जो टेम्पल नाम से इस मोबाइल में फीड था। हम आगे चलेंगे सौम्य की तरफ। सौम्य आपसे जानेंगे, मैं आपको मोबाइल दे रहा हूं, हर्ष सौम्य को मोबाइल दीजिएगा। अब सौम्य आपसे हम जानेंगे, आप मुझे सबवे नाम से इसमें एक ऐप है, Subway, S U B W A Y, आप मुझे वो खोलकर दिखाइए।
सबवे।
या ढूंढ पाए आप?
हाँ ये रहा।
वेरी गुड। ये आप देख सकते हैं मैंने जो ऐप खोलने के लिए कहा था वो सौम्य ने ऐप खोल दिया है। आगे हम इसी मोबाइल को देंगे मेघा को। सौम्य ये मोबाइल आप मेघा को दीजिएगा। मेघा इस मोबाइल का पहले ये आप गेम बंद करेंगी और उसके बाद मैं आपसे चाहूंगा कि आप मुझे इसमें से जो ऐप है वो WhatsApp का जो ऐप है वो खोलें और कोई भी एक मैसेज पढ़ के दिखाएं। क्या आप गेम बंद कर चुकी हैं?
जी हाँ।
WhatsApp खोल दिया है?
जी हाँ।
वेरी गुड। बस एक लाइन पढ़ें जो मैसेज की है, किसने मैसेज भेजा है उसका नाम पढ़ दीजिए।
ETV VJ Jaipur,
Okay,
I think ये ग्रुप है। C Ram Mohan ji, mines and power MoU will sign tomorrow at hotel Clerks Amer 10:30 AM.
hmm okay
OB live reporter Aishwarya Paradhan, cam Dharmendra, Nirmal Tiwari, cam Pawan and Sudhir Sharma dot cam Devendra will go.
okay, thank you Megha, बहुत बहुत गजब आपने कर दिया है। आपने पूरा ऐप खोला, ऐप खोलने के बाद उसमें जो मैसेज था वो पढ़ा। और आर्यनिका, मैं आपसे चाहूंगा मोबाइल में यूं तो बहुत सारे ऐप हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो मेरे लिए कॉन्टेक्ट्स खोल सकती हैं। चलिए आप नंबर निकालिए, अमन जी के नाम से इसमें एक नंबर फीड है, वो आप नंबर निकालिए।
अमन जी ETV camera
या मिल गया है, दिखा सकते हैं आप उधर कैमरे पे?
वेयर।
वेरी गुड। ये अमन जी का नाम मैंने इनको कहा था, लेकिन जो वाकई फीड है अमन कैमरा ईटीवी जयपुर, ये लिखा हुआ है जैसा कि हमें अभी आर्यनिका ने बताया। और आपके सामने टीवी स्क्रीन पर मोबाइल का ये फोटो आप देख सकते हैं जिसमें साफ तौर पर अमन जी का नंबर नजर आ रहा है। अब आर्यनिका आपके लिए एक चैलेंज और है, इसी में क्या उस नंबर को पढ़ सकती हैं कि नंबर क्या है?
हाँ।
Plus nine one nine zero zero one four five two seven seven seven.
Very good, आपने नंबर भी पढ़ दिया है और बहुत बहुत मैं आपको शुभकामनाएं दूंगा आर्यनिका कि आप इतनी अच्छी प्रतिभा की धनी हैं।